हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आशा है कि आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स,
आज मैं आपको नारियल के बुरादे की बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही अच्छी मिठाई बनाकर दिखाऊंगी। और इस मिठाई को अगर आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो आप हलवाई की सभी मिठाइयाँ भूल जाएंगे। तो उसके लिए मैंने ली हुई है एक खाली कढ़ाई और कढ़ाई में डालूंगी मैं एक गिलास दूध। और फ्रेंड्स, कमाल की बात तो यह है कि इसमें ना तो आपको घी की जरूरत है और ना ही मलाई की, सिर्फ यह है एक गिलास दूध और चीनी से बनने वाली रेसिपी है। और इसमें हम लेंगे थोड़ा सा मिल्क पाउडर। तो देखिए, मैंने ये गिलास दूध लिया हुआ है। सबसे पहले मैं अपनी कढ़ाई में दूध डाल दूंगी। तो देखिए, हमारा दूध जब तक बॉईल हो रहा है तब तक मैं इसमें एक कटोरी चीनी का भी एडजस्टमेंट कर लेती हूँ। तो देखिए, हमारा दूध हल्का हल्का गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी शुगर। आप मीठा अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम ज्यादा जितना आप खाना पसंद करो आप उतना ही इसमें यूज कीजिएगा। तो देखिए, मैंने ये मीडियम कटोरी ली है, ना तो छोटी है और ना बड़ी है। आप चाहो तो एक कप ले सकते हो। और अब मैं अपनी चीनी को अच्छे से इसमें मेल्ट कर लूंगी। तो देखिए, आपको इसे इसी तरह हिलाते रहना है। फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसे कलरफुल भी बना सकते हो, लेकिन मैं इसे व्हाइट कलर का बनाकर दिखा रही हूँ। तो देखिए, आप देख सकते हैं हमारे चीनी में उबाल आ चुका है। चीनी और दूध हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसी कंडीशन में मैं इसमें डालूंगी अपना milk powder. Friends, milk powder डालने के बाद हमारी मिठाई काफी स्वादिष्ट और अच्छी बनेगी, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो देखिए, आप देख सकते हैं चीनी डालने के बाद हमारा दूध काफी पतला हो चुका है। अब इसको अलग सा फ्लेवर देगा हमारा मिल्क पाउडर। इससे हमारा यह जो दूध और चीनी है बिल्कुल ऐसी बन जाएंगी जैसे कि बिल्कुल गाढ़ा दूध होता है। लेकिन आपको साथ ही साथ इसके जो लम्स हैं वो खत्म कर लेने हैं। तो जितने भी इसमें लम्स हैं अब मैं इन्हें खत्म कर लूंगी। धीरे धीरे आपको इसे इस तरह हिलाते रहना है, आपके ये लम्स खुद ब खुद खत्म हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा दूध मिल्क पाउडर डालने के बाद बिल्कुल रबड़ी जैसा हो चुका है। तो देखिए, हमारा दूध बिल्कुल रबड़ी जैसा हो चुका है और इसमें बॉईल पहले ही आ चुका था। अब हम इसमें डालेंगे अपना नारियल पाउडर। तो देखिए, ये मैंने सूखा नारियल का पाउडर लिया हुआ है। आप चाहो तो ताजे नारियल का भी पाउडर ले सकते हो, उससे भी आपकी मिठाई काफी अच्छी बनेगी। तो देखिए, मैं इसे इसी तरह हिलाती जाऊंगी और इसमें डालती जाऊंगी। मिल्क पाउडर से आपकी मिठाई का काफी अच्छा फ्लेवर आता है और यह खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया बनती है। जैसे इसमें हमारा ये नारियल का बुरादा डला है तभी ये काफी टाइट हो चुका है, क्योंकि जो नारियल का बुरादा था उसने इसमें से जितना भी दूध और मिल्क पाउडर था वो सभी अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लिया है। आपको इसे जब तक हिलाना है जब तक आपका यह बिल्कुल मिठाई जैसी कटने के लायक नहीं हो जाती।
फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया बनती है। अगर आप इसे एक बार बनाकर घर पे खाएंगे तो आप हलवाई से मिठाई लाना बिल्कुल भूल जाएंगे। इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। बस आपको एक बात का खास ध्यान रखना है कि आपको इसे हिलाने से बिल्कुल बंद नहीं होना है। आपको इसे इसी तरह हिलाते रहना है जब तक यह मिठाई की कंडीशन में नहीं आ जाती। तो यह पहले इसमें अरब में काफ़ी इसमें चेंजिंग आ चुकी है, आप देख सकते हो। यह आपका दूध और मिल्क पाउडर और नारियल का बुरादा बिल्कुल डो जैसा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम अपनी फ्लेम, गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। अब डालेंगे एक बाउल में, या फिर आप इस प्रकार की कोई ट्रे ले लेंगे। तो देखिए मैंने इस प्रकार की एक ट्रे ले ली है। और अब हम लेंगे इस प्रकार का बटर पेपर। तो अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा घी। तो देखिए मैंने ये एक चम्मच घी डाल दिया है और इसको हम कॉर्नर में अच्छे से फैला लेंगे ताकि ये नीचे इसके तरफ इसमें चिपके भी नहीं। और अब हम डालेंगे अपना नारियल का जो कि हमने अभी मिठाई बनाई थी वो। तो देखिए मैंने इसे चारों तरफ अच्छे से फैला दिया है। अब मैं इसे 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तो
देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था। अब हम इसकी करेंगे कटिंग। तो जो एक्स्ट्रा है उसे हम निकाल लेते हैं। और अब हम अपने नारियल की गोले की barfi को इस प्रकार कट कर लेंगे। बस आप एक बात का खास ध्यान रखें कि चाकू को आपको बार बार साफ करना होगा, वरना अगर जो दोबारा आप कटने जा रही हैं वो अच्छे से नहीं कटेगा। आप इसकी कोई भी शेप दे सकते हैं इसे। मैंने इसे बिल्कुल मिठाई जैसे आकार में काटा है। ये जो दानेदार मिठाई बनकर तैयार हुई है, इसमें यह दिखने में जितनी बढ़िया दिख रही है उतनी खाने में भी बहुत ही यम्मी और डिलीशियस और टेस्टी बनी हुई है। तो देखिए फ्रेंड्स, यह दिखने में काफ़ी अच्छी दिख रही है। तो देखिए आप देख सकते हो यह दिखने में कितनी यम्मी और कितनी डिलीशियस दिख रही है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया बनकर। तो आंगनवाड़ी के मिल्क पाउडर से आप बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही बढ़िया नारियल की barfi बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को अभी कभी लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं।